नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। इस वीडियो में हम reasoning का जो ALP/TECHNICIAN 10 अगस्त 2018 को पेपर हुआ था, वो reasoning के क्वेश्चन हम इस वीडियो में सॉल्व करेंगे। आपको यह टेस्ट पूरा जरूर देखना चाहिए, क्योंकि इस टेस्ट को देखने से आपको ये पता चलेगा कि आखिर किस प्रकार से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो इस टेस्ट को पूरा जरूर देखिए कि किस टाइप से क्वेश्चन आते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर पहला से। इससे पहले यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए। चलिए शुरू करते हैं। एक व्यक्ति पूरब की ओर 10 किलोमीटर चलता है तथा दाएँ ओर मुड़ जाता है 8 किलोमीटर चलता है, फिर वह बाईं ओर मुड़ जाता है और 6 किलोमीटर चलता है। अब वह अपनी प्रारंभिक स्थिति से किस दिशा में है? तो देखिए, सबसे पहले वहाँ स्टार्टिंग पॉइंट हम यदि ये मान लेते हैं तो यहाँ से कहाँ पूरब जा रहा है, तो पूरब इस साइड होता है, ये पूरब होता है, ये पश्चिम, ये उत्तर, ये दक्षिण होता है। तो ये पूरब में जा रहा है 10 किलोमीटर, तो पूरब इस साइड होगा तो 10 किलोमीटर जाएगा। इसके बाद दाएँ मुड़ता है तो इसका दायां नीचे साइड होगा, तो दाएँ मुड़ेगा कितना जाएगा, ये 8 किलोमीटर गया है दाएँ मुड़कर। इसके बाद में क्या है, बाएँ मुड़ता है तो बायां जो इसका होगा वो कहाँ पर होगा, इस साइड में होगा बायां, तो बायां इस साइड को जाएगा तो यहाँ पर कितना जाएगा, 6 किलोमीटर। तो अब हमें बताना क्या है कि वह प्रारंभिक स्थान से किस दिशा में है। तो ये स्टार्टिंग पॉइंट हो जाएगा, ये पूरब है तो यहाँ पर है वो, देखना यहाँ से यहाँ पर दिख रहा है, तो ये वाला हिस्सा कौन सा होता है, ये होता है दक्षिण, ये दक्षिण है, ये पूरब है, तो ये कौन सा होता है, दक्षिण पूर्व। ऑप्शन नंबर पहला है जो वो राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर दूसरा देखिए, निम्नलिखित क्रम में भिन्न चिन्ह का चयन करें। देखिए ये आप देख सकते हैं गूगल पर सर्च करके, ये वही पेपर है जो दो दस अगस्त को हुआ था। चलिए क्वेश्चन नंबर दूसरा देखिए, भिन्न का हमें इसमें चयन करना है, ये बॉक्स में से चार में से कोई एक भिन्न है तो उसको हमें चयन करना है। चार ऑप्शन दिए गए हैं, तो इसमें देखिए इसमें ये तीनों क्या हैं, प्रतीक चिन्ह होते हैं ये, लेकिन जो ए है ये क्या है, अल्फ़ाबेट है, तो इसलिए ए है जो वो अलग हो जाएगा, ऑप्शन पहला। क्वेश्चन नंबर तीसरा देखिए, कथन निष्कर्ष का है, गरीबी बढ़ती जा रही है क्योंकि राजनेता ना तो गरीबी समझते हैं और ना ही वो गरीबों को पेश आने वाली समस्याओं के बारे में जानते हैं। तो ये कथन दिया गया है, इसमें निष्कर्ष दिए गए हैं, तो हमें निष्कर्ष निकालना है इससे, तो क्या निकलेंगे वो हम देखते हैं। सभी नेताओं को बदल दिया जाना चाहिए, तो ये तो पॉसिबल ही नहीं है, सभी नेताओं को किस प्रकार से बदला जाएगा ये नहीं हो सकता है। सभी नेताओं को गरीबी में जीने के लिए कहा जाना चाहिए, तो ये भी नहीं होगा, कोई भी नेता गरीबी में जीना नहीं चाहेगा, तो इसलिए राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दूसरा, ना तो पहला और ना ही दूसरा अनुसरण करेगा।
क्वेश्चन नंबर चौथा देखिए, ये भी कथन निष्कर्ष का ही है। सबसे ज़्यादा यदि क्वेश्चन पूछे गए हैं तो पाँच से सात क्वेश्चन के बीच में कथन निष्कर्ष से हैं, और जो आकृतियाँ होती हैं पाँच से सात क्वेश्चन उसमें हैं, मतलब दस से पंद्रह नंबर के बीच का दो चैप्टर से है। कौन सा कथन निष्कर्ष, न्याय निगमन या कथन और पूर्ण अवधारणा वाला। और जो आकृतियाँ आती हैं उन आकृतियों से आकृति हम आगे करेंगे। देखिए क्वेश्चन नंबर चौथा, दिए गए प्रश्न को ध्यानपूर्वक पढ़ें और बताएँ कि उत्तर देने के लिए निम्नलिखित कथनों में से कौन सा पर्याप्त है। प्राकृतिक संख्या ए बी सी डी और ई में विषम संख्या कौन सी है? तो कथन दिया है, अब इसके निष्कर्ष देखिए। A B C D E प्राकृतिक संख्याएँ हैं और दूसरा है बी अभाज्य संख्या है। तो बी अभाज्य संख्या है तो इससे हम यह निर्णय नहीं ले सकते हैं कि ये सभी विषम संख्याएँ हैं, क्योंकि प्राकृतिक संख्या की क्या होती है, एक दो तीन चार पाँच छः, इसमें छः भी हो सकती है। यदि बी को हम अभाज्य मान लेंगे तो उससे भी ये नहीं होगा। तो इसका मतलब ये है कि इसमें भी दोनों निष्कर्ष काम नहीं करेंगे। ऑप्शन दूसरा है जो वो राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि इसमें यदि संख्या दी होती तो हम इसका उत्तर दे सकते थे। पांचवा क्वेश्चन देखिए, दी गई आकृति को बनाने के लिए आवश्यक न्यूनतम सीधी रेखाएँ की संख्या बताइए। इसमें कितनी रेखाएँ सीधी हैं उनकी हमें संख्या बतानी है। तो इसमें देखें यदि हम, देखिए सबसे पहले तो एक रेखा ए हो जाएगी सीधी, यहाँ से यहाँ तक एक ये हो जाएगी, दो, एक ये हो जाएगी, तीन, ये तीन रेखाएँ हो जाएँगी। इस प्रकार से नहीं, हम सीधी सीधी गिन लेते हैं। देखिए इधर से लेके चलते हैं हम पहले, तो एक रेखा ये हो जाएगी, एक ये दो तीन ये चार, चार रेखा इस साइड से हो जाएँगी तो हम चार लिख लेंगे। इसके बाद में ये वाली हो जाएँगी तो हम इस साइड से देखेंगे तो एक ये हो जाएगी, एक ये हो जाएगी और एक ये हो जाएगी, तो कितनी हो जाएँगी, चार और तीन सात हो जाएँगे। मतलब इस साइड से और इस साइड से गिन लिया। अब हम इस साइड से गिनेंगे तो एक दो तीन और ये चार हो जाएगी, तो चार और तीन सात, सात और चार कितनी हो जाएगी, ग्यारह। तो ऑप्शन नंबर तीसरा में है। देखिए चार इस साइड से है, एक दो तीन चार ये हो जाएगी, और इस साइड से यदि हम गिनते हैं तो ये कितनी हो जाएगी, एक दो तीन हो जाएगी और एक दो तीन चार, चार ये हो जाएगी, तो चार चार आठ और तीन ग्यारह, तीसरा ऑप्शन है जो वो राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर छठवां देखिए, ये भी कथन निष्कर्ष से ही है। नीचे दिए गए कथन को सत्य मानते हुए यह निर्णय करिए कि इससे निश्चित रूप से नीचे दिए हुए कौन से निष्कर्ष निकाले जा सकते हैं। तो देखिए कुछ अभिनेता व्यापारी हैं, तो ये मान लीजिए हम अभिनेता हो जाएँगे, तो ये कुछ अभिनेता हैं जो वो क्या है, व्यापारी हैं, तो व्यापारी कुछ का हिस्सा आ जाएगा इसमें, व्यापारी का ये वाला हिस्सा कुछ में होता है। और जो क्या है, सभी व्यापारी क्या है, बुद्धिमान हैं, तो जो सभी व्यापारी हैं वो क्या है, बुद्धिमान हैं।
तो हम इससे निकालें निष्कर्ष, तो क्या निकल रहा है, सभी अभिनेता बुद्धिमान है। तो सभी अभिनेता बुद्धिमान तो नहीं हो सकते क्योंकि ये वाला पोर्शन अलग है, तो ये गलत हो जाएगा। सभी व्यापारी अभिनेता हैं, सभी जो व्यापारी हैं वो क्या हैं, अभिनेता हैं, तो सभी तो अभिनेता व्यापारी नहीं है। तो इसका मतलब ये है कि इसमें दोनों निष्कर्ष नहीं निकलेंगे, अर्थात ऑप्शन नंबर दूसरा है जो वो राइट आंसर हो जाएगा। कुछ की बात होती तो कुछ वाला निकल जाता, यदि वो बोलता कि सभी व्यापारी बुद्धिमान हैं तो ये हो सकता था, जबकि ये तो कथन में ही दिया है तो ये नहीं पूछा है ना, तो ऑप्शन पहला ना ही दूसरा निकल रहा है। अब क्वेश्चन नंबर सातवां देखिए, उस विकल्प का चयन करें जो नीचे दी गई आकृति के रिक्त, रिक्त स्थान पर आएगा। तो देखिए इसमें हमें बताना है कि इसमें कौन सा ऑप्शन आ जाएगा। यदि हम इसको देखेंगे तो ये यहाँ से इसको हम यदि पूरा करें आकृति को तो ये पूरा हो जाए, ये, ये यहाँ से यहाँ मिल जाएगी। और इसमें यदि हम देखते हैं तो ठीक इसी प्रकार की हमें इसमें भी लाइन करनी होगी। तो ये वाली आकृति ऑप्शन दूसरे में दिख रही है, तो दूसरा ऑप्शन है जो वो राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि देखिए इसमें तो कुछ नहीं है, इसमें है, लेकिन इसमें क्या है, इसके जैसा ये डायग्राम बनेगा, ये आ जाएगी और ये आ जाएगी। क्वेश्चन नंबर आठ देखिए, दी गई श्रृंखला में कितने आठ ऐसे हैं जो अपने बाएं ओर की संख्या से विभाजित नहीं हैं लेकिन अपनी दाहिनी ओर की संख्या से पूर्णतः विभाजित हैं। देखिए इसमें हमें बताना है कि ऐसे कितने आठ हैं जो अपने बाईं ओर की संख्या से विभाजित नहीं है लेकिन दाईं ओर की संख्या से पूर्णतः विभाजित हैं। तो देखिए आठ हम सबसे पहले ये देखते हैं, तो ये चार से पूर्णतः विभाजित है और ये आठ से भी पूर्णतः विभाजित है, तो ये तो नहीं होगा। लेकिन इसको यदि हम देखते हैं तो इसके ये बाईं ओर से तो विभाजित है लेकिन दाईं ओर से विभाजित नहीं है, तो हमें चाहिए क्या, दाईं ओर से विभाजित चाहिए और बाईं ओर से पूर्णतः विभाजित नहीं चाहिए। इसके बाद आठ ये देखते हैं तो ये बाईं ओर से तो नहीं होगा, ये हाँ पाँच से पूरा पूरा नहीं कटेगा लेकिन आठ से पूरा पूरा कट जाएगा, तो इसका मतलब एक ये वाला हो जाएगा। सिर्फ एक ही है ऐसा जो दिए हुए क्वेश्चन को पूर्णतः करता है कि बाईं ओर की संख्या से पूर्णतः विभाजित नहीं है। देखिए पाँच से पूर्णतः विभाजित आठ नहीं होता है लेकिन आठ से आठ पूर्णतः विभाजित होता है, तो इसलिए एक आठ ऐसा है, तो ऑप्शन नंबर दूसरा है जो वो राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नवा देखिए, चार बज के सैंतीस दोपहर बाद के समय पर मिनट की सुई और घंटे की सुई के बीच का कितना कोण होगा। तो इसकी एक ट्रिक होती है, देखिए क्या ट्रिक होती है, ये होती है क्या, साठ इंटू एच, एच यानी घंटा माइनस ग्यारह इंटू क्या होता है मिनट, और इसमें डिवाइड कर देते हैं हम दो से। इसको याद रखिए, ये ट्रिक अक्सर पूछी जाती है।
इसमें माइनस प्लस से कोई मतलब नहीं है, तो याद रखिए। देखना इसमें क्या कर सकते हैं हम, साठ का गुणा यदि हम चार में कर देंगे और माइनस ग्यारह इंटू क्या कर देंगे, सैंतीस का गुणा करेंगे तो छः चौके चौबीस होगा, मतलब ये दो सौ चालीस होगा। और ये कितना होगा, ग्यारह सात सतहत्तर, हासिल में आ जाएगी सात, और ग्यारह से इसको ग्यारह दिया तैंतीस, तैंतीस में यदि हम सात जोड़ते हैं तो कितना होता है चालीस, यानी चार सौ सात होगा। तो चार सौ सात में से हम दो सौ चालीस माइनस कर देंगे, चार सौ सात में से दो सौ चालीस को माइनस करने पर कितना मिलेगा, ये सात हो जाएगा, ये छः हो जाएगा और ये एक बचेगा, मतलब कितना बचेगा एक सौ सड़सठ। माइनस करने पर कितना बचेगा एक सौ सड़सठ, और डिवाइड में क्या है दो है, तो इसको हम दो से भाग देंगे तो, तो कितना होगा, दो अट्ठे सोलह होगा और दो तीन छः होगा, एक बचेगा तो पॉइंट रख देंगे तो जीरो दस हो जाएगा, दो पंचे दस, यानी कितना साढ़े तेरासी डिग्री का एंगल बन रहा है। इसमें देखिए माइनस प्लस से कोई मतलब नहीं है कि आपने माइनस चार सौ सात में से घटाए हैं तो माइनस का लगाएंगे, हमें सिर्फ डिग्री निकालना है, तो इसमें से इसको घटा देने पर जो प्राप्त होता है उसमें दो से भाग दे देते हैं। इस, इस ट्रिक को आप याद, याद रखिए, अक्सर एग्जाम में पूछे जाते हैं। क्वेश्चन नंबर दसवां देखेंगे यदि हम नीचे दी चित्र के रिक्त स्थान पर उपयुक्त चित्र का चयन करें। इसमें देखिए हमें बताना है कि कौन सा ऑप्शन आएगा। तो यदि हम इसको देखेंगे तो ये प्लस है, इसके बाद में इसमें क्या हुआ है प्लस जो कहते हैं ये कट्टिस आ जाएगी बीच में, और इसके बाद में क्या हुआ है कट्टिस हटने के बाद में छोटे छोटे चार वृत्त आ जा रहे हैं। ठीक है, यही इसमें हम सेकंड में भी देखेंगे तो यही इसमें भी है, इसमें भी देखेंगे तो इसमें बीच में कट्टिस आ रही है और इसके बाद में कट्टिस हटने के बाद में चार छोटे छोटे वृत्त आ रहे हैं। तो इसमें भी यदि हम देखें तो इसमें कट्टिस आ रही है, तो इसमें क्या होगा कट्टिस हट जाएगी और ऊपर नीचे चार छोटे छोटे वृत्त आ जाएंगे। तो ऊपर देखिए इसमें अंदर है तो ये तो आएगा ही नहीं, इसमें भी अंदर है ये भी नहीं आएगा, इसमें भी अंदर है तो ये भी नहीं होगा। तो ऑप्शन जो बी है, बी ऑप्शन मतलब पहला में है, तो बी वाला है जो वो राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि इसमें छोटे छोटे चार वृत्त आ जाएंगे। क्वेश्चन नंबर ग्यारह देखिए, नीचे दिए गए विकल्पों में से संबंधित, ये संबंधित होगा सॉरी, शब्द का चयन करें। देखिए परीक्षा से क्या होत मिलती है, सफलता मिलती है, तो ठीक उसी प्रकार से मैच में क्या होता है, जीत या मैच को जीतने पर क्या मिलती है, विजय मिलती है। तो विजय वाला है जो ऑप्शन चौथा वो राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर बारह देखिए, दिए गए विकल्पों में से कौन कौन निम्नलिखित समीकरणों में क्वेश्चन के मार्क के स्थान पर प्रतिस्थापित करने से उपयुक्त होगा। ये ता है सॉरी, तो इसमें करेंगे यदि हम देखिए इसमें यदि हम क्या करें, सबसे पहले डिवाइड होता है तो इसको हम सबसे पहले डिवाइड करेंगे। इसमें क्या है देखिए एक सौ बाईस प्लस तीन सौ पैंतालीस माइनस का एक है गुणा में क्या है, इसमें हम भाग दे देंगे एक हज़ार ग्यारह में कितने का तीन सौ सैंतीस का। तो यदि हम इसको काटेंगे तो ये पूरा पूरा कितने बार में कट जाएगा, चार बार में। काट के देख लेंगे, तीन सौ सैंतीस का गुणा चार में करेंगे तो कितना होगा, सॉरी चार बार में नहीं, तीन बार में कटेगा, सात या इक्कीस, हाँ तीन बार में कट जाएगा। तो इसको हम तीन बार में काटेंगे तो सात या इक्कीस की एक आ जाएगी, तीन दूनी छः और एक, तीन तिरका नौ और दो ग्यारह, तीन तिरका नौ और एक दस, दस सौ ग्यारह तीन बार में आ रहा है तो हाँ हो जाएगा। इसको हम प्लस करेंगे तो पाँच और दो सात हो जाएगा, चार और दो छः हो जाएगा और तीन और एक चार हो जाएगा, चार सौ सड़सठ। ये यहाँ पर माइनस, इसको काटने पर कितना मिला तीन, तो एक का तीन में गुणा करेंगे तो तीन आएगा। चार सौ सड़सठ में से तीन माइनस कर देंगे तो चार सौ चौंसठ बच जाएगा, जो कि ऑप्शन नंबर पहला में है, तो पहला ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। निम्नलिखित श्रेणी में गलत अंक की पहचान करें। ALP, ये तो पता ही है कि A L P C B T first दस अगस्त का जो पेपर था वही पेपर हम सॉल्व कर रहे हैं। तो इसमें यदि हम देखें, इसमें सबसे पहले हम डिफरेंस निकालते हैं, तो क्या है, छः में यदि हम छः जोड़ देंगे तो कितना मिल जाएगा ये बारह, और बारह में हम क्या आठ जोड़ेंगे तो मिल जाएगा बीस। अब देखिए छः आठ, इसके बाद कितना जोड़ना था दस, तो बीस में दस जोड़ेंगे तो कितना मिलेगा ये तीस, जबकि यहाँ पर कितना है बत्तीस, तो इसको हम गलत मान लेते हैं, लेकिन आगे सॉल्व करेंगे तब पता चलेगा। देखिए दस होगा, इसके बाद तीस में यदि हम कितना बारह जोड़ते हैं तो कितना मिलेगा बयालीस, जो कि आगे लिखा हुआ है। आगे भी यदि हम यही लॉजिक लगाएंगे तो बयालीस में कितना जोड़ना है चौदह, तो ये कितना हो जाएगा छप्पन, जो कि लिखा हुआ है, और छप्पन में कितना जोड़ देंगे हम सोलह, तो ये हो जाएगा कितना बहत्तर, जो कि लिखा हुआ है। इसका मतलब ये है कि यहाँ पर बत्तीस की जगह पर कितना होना था तीस होना था, तो ये लॉजिक लग रहा है, तो यही हो जाएगा ऑप्शन दूसरा जो है वो अलग हो जाएगा, बत्तीस की जगह पर तीस होना था, तब ये श्रृंखला पूरी हो जाती। क्वेश्चन नंबर चौदह देखिए, सही चित्र को चुनें जो प्रश्न चिन्ह की जगह पर लेता है। देखिए मैंने पहले ही बताया है कि डायग्राम और कथन निष्कर्ष न्याय निगमन वाले से कम से कम दस से पंद्रह नंबर के क्वेश्चन आए थे। तो देखिए इसमें देखेंगे यदि हम, तो इसमें देखिए इसमें क्या है, ये तीन एरो के निशान इसके साथ हैं, तो ये एरो के निशान यहाँ हो गए और ये ज्यों के त्यों यहीं पर है। तो इसको देखेंगे यदि हम, तो इसमें क्या हो जाएगा, तो यदि हम इसको देखेंगे तो ये वाला कहाँ चला जाएगा, ये इस साइड में हो जाएगा और इनसे कोई मतलब नहीं, ये ज्यों के त्यों रहेंगे। तो ऐसी आकृति ऑप्शन दूसरे में दिख रही है, तो दूसरा ऑप्शन है जो वो राइट आंसर हो जाएगा। दूसरा ऑप्शन कौन से में है, तीसरे में है, तो तीसरा इधर से हो जाएगा राइट आंसर। क्वेश्चन नंबर पंद्रह देखिए, मलेशिया में रेलगाड़ियाँ समय पर चलती हैं, श्री जेट को ट्रेन के लिए कितनी देर तक प्रतीक्षा करनी चाहिए। तो ये दो कथन दिए गए हैं, इससे हमें पता करना है कि कौन से से आंसर निकलेगा। तो इसमें यदि हम देखें तो श्री जेड रेलवे स्टेशन पर सुबह दस बजे पहुँच गए थे। तो ये तो ज़रूरी है क्योंकि पता तो चले तो कब स्टेशन पर पहुँचे थे, तभी तो हमें पता चल सकता है कि अगली ट्रेन कब है। अब देखिए सुबह के ग्यारह बजे एक ट्रेन है और अगली ट्रेन रात के बारह बजे है। अब हमें ये पता चल गया है कि श्री जेड दस बजे तो रेलवे स्टेशन पहुँच गए थे सुबह, सुबह में ये दस बजे पहुँच गए थे। इसके बाद में ट्रेन कब है, ग्यारह बजे। तो इससे हमें पता चल जाएगा कि एक घंटा तो इनको यहाँ पर वेट करना पड़ेगा और इसके लिए यदि बैठते हैं तो और ज़्यादा वेट करना पड़ेगा। तो इसका मतलब ये है कि दोनों जो कथन है उनकी हमें ज़रूरत पड़ेगी उत्तर देने के लिए। तो इसका मतलब तीसरे में है दोनों पर्याप्त हैं, दोनों कथन एक और दो पर्याप्त हैं। क्वेश्चन नंबर सोलह देखिए, नीचे दी गई प्रत्येक आकृति का केवल एक बार प्रयोग करके तीन समूह बनाइए। इस तरह से बनने वाले तीन समूह कौन से होंगे? तो यदि हम इसमें देखें समूह बनाने की कोशिश करेंगे तो इसमें देखेंगे यदि हम तो देखिए एक आकृति के अंदर दूसरी आकृति इसमें है, एक आकृति के अंदर दूसरी आकृति इसमें है और एक आकृति के अंदर दूसरी आकृति इसमें है। तो एक समूह बना लेंगे हम इसको एक तीन नौ, एक तीन और नौ, ये एक समूह बन जाएगा इसका। तो इसको हम कोष्टक में लिख लेंगे। ठीक इसके बाद दूसरा यदि हम समूह देखते हैं तो देखिए बीच में एक आकृति के अंदर प्लस प्लस तीन जगह दिख रहा है तो इसको हम बना लेंगे दो पाँच छः, दो पाँच और ये छः। अब इसके बाद में क्या बचेगा, देखिए एक आकृति में दूसरी आकृति छोटी जुड़ी हुई है तो चार सात आठ, चार सात आठ, इस प्रकार का यदि ऑप्शन मिल रहा है तो हमारा आंसर सही है। देखेंगे एक तीन नौ दो सौ छप्पन और चार सौ अठहत्तर, एक सौ उन्नीस ऑप्शन दूसरा में दिख रहा है एक सौ उनतालीस दो सौ छप्पन चार सौ अठहत्तर, तो ऑप्शन दूसरा है जो वो राइट आंसर हो जाएगा। क्योंकि देखिए पहले में एक आकृति के अंदर दूस, दूसरी आकृति बन रही है तो वो कौन से में एक तीन नौ में है और बीच में प्लस है तो तीन में है प्लस तो दो पाँच छः में है। इसके बाद में एक बड़ी आकृति, उसके बाद उस उसी प्रकार की छोटी आकृति, तो इस प्रकार की एक बड़ी एक छोटी, इस प्रकार की एक बड़ी एक छोटी, तो इस प्रकार से हमारा डायग्राम पूरा हो जाएगा। अब देखिए नीचे दिए हुए वेन आरेख में उन संख्याओं का जोड़ कितना है जो खिलाड़ियों को दर्शाते हैं जो अनुशासित नहीं हैं। जो खिलाड़ियों को तो दर्शा रहे हैं लेकिन अनुशासित नहीं है। तो सबसे पहले तो हमें खिलाड़ी देखना है, खिलाड़ी के लिए क्या है, वृत्त है, तो खिलाड़ी के लिए ये वृत्त हो जाएगा। और अनुशासित के लिए कौन है, आयत। तो इसका मतलब ये है कि वृत्त में है लेकिन आयत में नहीं है। अब यदि हम इसको देखें तो ये वर्ग है, ये त्रिभुज है, तो आयत कौन सा है, ये वाला आयत हो जाएगा। तो हमें ऐसी संख्याओं का जोड़ ज्ञात करना है जो खिलाड़ी हैं और अनुशासित नहीं है, तो आयत में नहीं आना चाहिए लेकिन खिलाड़ी होंगे। तो सबसे पहले तो ये सात ऊपर दिख रहा है, ये वाला सात हो जाएगा एक तो, इसके बाद में ये चार दिख रहा है और ये पाँच दिख रहा है, तो ये चार हो जाएगा, ये पाँच हो जाएगा, तो कितना हो जाएगा सात चार ग्यारह, ग्यारह और पाँच कितना होगा सोलह। देखिए ये पाँच है, ये चार है नीचे, तो ये हो जाएगा सोलह। टोटल योग कितना होगा खिलाड़ियों का, सोलह खिलाड़ी ऐसे हैं जो अनुशासित नहीं हैं, तो ऑप्शन तीसरा में है सोलह, तो तीसरा ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अठारह देखिए, ए एल पी, सॉरी ये तो पहले ही बताया है, तो इसको यदि हम सबसे पहले क्या होता है, देखिए इसको तो हम छोड़ देंगे, लेकिन इसको सबसे पहले हम सॉल्व करेंगे, क्योंकि सबसे पहले कोष्टक, कोष्टक के अंदर छोटा कोष्टक होता है। देखिए जब भी माइनस का गुणा माइनस में होता है तो माइनस माइनस क्या होता है, इसको हम ज्यों के त्यों लिख देंगे और ये मंझला कोष्टक लिखेंगे, ये उन्नीस लिख देंगे। तो इसको क्या होता है, जब भी माइनस का माइनस में गुणा होता है तो माइनस और माइनस क्या हो जाता है, ये तो देखिए माइनस का माइनस में गुणा होगा तो प्लस हो जाएगा, लेकिन ये वाला माइनस है, ये माइनस ही रहेगा, तो आठ का डबल होता है सोलह, तो ये यहाँ पर कोष्टक लग जाएगा। अब ये माइनस चार है और ये कितना, सोलह में से उन्नीस में से सोलह माइनस करेंगे तो ये कितना बचेगा, ये माइनस का सॉरी प्लस का तीन बचेगा। अब ये कोष्टक का मतलब क्या होता है, गुणा होता है, मतलब माइनस चार का गुणा माइनस सॉरी तीन में करेंगे तो ये प्लस होता है, प्लस माइनस माइनस होगा और चार तिया बारह होगा, मतलब माइनस का बारह होगा, जो ऑप्शन दूसरा में है, तो दूसरा ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर उन्नीस देखिए, सामर्थ्य दस मीटर के लिए उत्तर की ओर चलता है और फिर वह दाएँ मुड़ता है, फिर वह दाएँ मुड़ता है, चार मीटर की दूरी चलता है, इसके बाद में दाएँ दाएँ दो बार हो जाएगा, तो सॉरी ये ये वाला फिर से हो गया है, इसको काट देंगे, टाइपिंग में डबल से हो गया है ये, तो उसको ध्यान मत दीजिए। देखिए सामर्थ्य है दस मीटर उत्तर में, तो ये स्टार्टिंग पॉइंट हम इसको मान लेंगे, उत्तर में दस किलोमीटर जाएगा तो ये दस किलोमीटर उत्तर ऊपर हो जाएगा। इसके बाद में वह दाएँ मुड़ता है और चार मीटर जाता है, इसके बाद में ये चार मीटर दाएँ मुड़ जाता है, तो दाएँ कहाँ पर होगा, इस साइड होगा। इसके बाद में चार मीटर जाने के बाद बाएँ मुड़ता है और छः किलोमीटर बाद जाता है, तो इसके बाद बायां इसका ऊपर साइड होगा, तो ये बाएँ इस साइड में जाएगा। तो अब सामर्थ्य किस दिशा में जा रहा है, तो हमें ये बताना है कि अब है जो वो सामर्थ्य किस दिशा में जा रहा है। उत्तर में दस किलोमीटर जाएगा, इसके बाद में वह दाएँ मुड़ेगा चार किलोमीटर जाएगा, इसके बाद में वह बाएँ मुड़ेगा छः किलोमीटर। तो अब हमें बताना है कि वह किस दिशा में जा रहा है, तो ऊपर की साइड में कौन सी दिशा होती है, तो ये उत्तर में जा रहा है, तो ऑप्शन नंबर तीसरे में है उत्तर, तो तीसरा ऑप्शन जो है राइट आंसर हो जाएगा। इसमें शायद कुछ मिसप्रिंट हो गया है क्योंकि ये उत्तर नहीं होगा, ये होगा उत्तर पूरब में जाएगा, उत्तर पूरब में जा रहा है ये, लेकिन ऑप्शन में दिया नहीं है, तो इसमें उत्तर पूरब होगा क्योंकि ये उत्तर तो ये यहाँ से होगा, हमें बताना कहाँ से है। अब सामर्थ्य किस, सामर्थ्य का मोह किस दिशा में है, सॉरी मोह पूछा है तो उसने, मोह तो कहाँ पर होगा, उत्तर में ही होगा।
तो उत्तर में इसका मुँह हो जाएगा, ये हमें देखा नहीं है कि कहाँ पर है। इसका मुँह कहाँ, ऊपर साइड होगा, तो ऊपर साइड क्या होता है, उत्तर होता है, तो उत्तर ऑप्शन तीसरे में है, तो तीसरा ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर बीस देखिए, दिए गए वक्तव्य पर विचार करें और तय करें कि दी गई मान्यताओं में से कौन सी निहित है। रेलगाड़ी के किराए में तत्काल प्रभाव से 25% की वृद्धि कर दी गई है, मतलब 25% की वृद्धि हो गई है रेलवे किराए पर। तो मान्यताएँ क्या है कि लोग वृद्धि के बावजूद भी रेलगाड़ी के द्वारा यात्रा करना पसंद करते हैं, परिवहन के अन्य साधन भी किराए में वृद्धि करते हैं। तो ऑप्शन दूसरा तो नहीं होगा, क्योंकि मान लीजिए कि यदि रेलवे में ने किराए में वृद्धि करी है तो और भी परिवहन वाले वृद्धि करेंगे, ये ज़रूरी नहीं है, क्योंकि एक को देख के दूसरे नहीं करते हैं, बाद में भली कर सकते हैं लेकिन तुरंत तो नहीं कर सकते हैं। इस प्रकार से ऑप्शन दूसरा तो नहीं निकलेगा, लेकिन पहला निकल जाएगा, क्योंकि लोग वृद्धि के बावजूद भी ट्रेन से यात्रा करना पसंद करते हैं, क्योंकि ट्रेन सस्ता होता है बसों और, और परिवहन के मुकाबले में, तो इसलिए लोग फिर भी जाएंगे। तो ऑप्शन नंबर जो पहली मान्यता है वो है निकल रही है, तो चौथा ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। देखिए यदि हम निष्कर्ष निकालते हैं इस वीडियो को टेस्ट को लगाने के बाद, देखिए जो कथन निष्कर्ष से आए थे वो सात से आठ क्वेश्चन आए थे, तो इसका मतलब कथन निष्कर्ष न्याय निगमन इसमें भी चार पांच चैप्टर रहते हैं वही वाले, और जो चित्र आकृति वाले थे वो कितने क्वेश्चन थे, छः से सात क्वेश्चन वो थे। इसका मतलब इन दोनों को मिलाकर ही क्वेश्चन थे कितने, पंद्रह। अब दस बच जाएंगे तो दो क्वेश्चन इसमें डायरेक्शन से थे, दो क्वेश्चन थे किसमें, एनालॉजी reasoning के थे और गणितीय संक्रियाओं से थे दो क्वेश्चन। इस प्रकार से बाकी एक एक दो दो क्वेश्चन देखने को मिलेंगे थे, लेकिन सबसे ज़्यादा जो क्वेश्चन आए थे वो थे सा, सात से आठ क्वेश्चन थे किससे, कथन निष्कर्ष न्याय निगमन वाले से, तो हमें यही अच्छे से पढ़ना है। घड़ी से भी एक क्वेश्चन था, और छः से सात या आठ वे तो बराबर दोनों के मान लीजिए कि पंद्रह क्वेश्चन ही ऐसे आए थे, तो जो इन दोनों को मिलकर थे, तो इन दोनों की तैयारी अच्छे से कीजिए। और दोस्तों वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।